सबसे पहले यहाँ पे देखिए, ये जो आप पर्वत श्रृंखला देख रहे हैं ये है पश्चिमी घाट, और इन्हीं पश्चिमी घाट पे सर्वाधिक मात्रा में सबसे ज़्यादा उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। और भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में भी आपको कुछ मात्रा में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आप देखिए कि इंडिया के मैप में ये जो आप पहाड़ियाँ देख रहे हैं ये है विंध्याचल पहाड़ियाँ, और इन्हीं विंध्याचल पहाड़ियों पर तेंदू के वृक्ष पाए जाते हैं। हेलो दोस्तों, मैं अमरेंद्र आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel joriya academy पे। तो दोस्तों आज हम भारत के प्रमुख वन इस टॉपिक से related top fifteen most important questions को अपनी इस क्लास में करेंगे। तो क्लास को स्टार्ट करते हैं और बढ़ते हैं अपने फर्स्ट नंबर क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर वन में देखिए आप दिया गया है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में किस राज्य में सबसे अधिक वन क्षेत्र है। आपको बताना है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत के किस राज्य में सबसे अधिक वन पाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा option number B, Madhya Pradesh राज्य में सर्वाधिक वन पाए जाते हैं। एक बार आप इंडिया के मैप में देखिए कि जो हमारा मध्य प्रदेश राज्य है यहाँ पर सर्वाधिक वन पाए जाते हैं, और दूसरे नंबर पे अरुणाचल प्रदेश है जहाँ पे सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं। पहले नंबर पे मध्य प्रदेश और दूसरे नंबर पे है अरुणाचल प्रदेश, और तीसरे नंबर पे आता है छत्तीसगढ़। ठीक, मध्य प्रदेश राज्य के वनों के बारे में यहाँ पे आप देखिए कि मध्य प्रदेश का कुल जो क्षेत्रफल है वह है तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर, और इसमें लगभग सतहत्तर हजार चार सौ बासठ वर्ग किलोमीटर जंगल फैले हुए हैं, जो कि लगभग भारत के पूरे जंगल में से तीस परसेंट क्षेत्रफल को आच्छादित किए हुए हैं। कौन किए हुए हैं? तो मध्य प्रदेश राज्य। ठीक, तो आशा करता हूं आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखिए दिया गया है कि भारत के किस भाग में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन नहीं पाए जाते हैं। तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पूर्वी घाट की ओर नहीं पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप इंडिया के मैप में देख लीजिए कि जो हमारे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है ये कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए, ये जो आप पर्वत श्रृंखला देख रहे हैं ये है पश्चिमी घाट, और इन्हीं पश्चिमी घाट पे सर्वाधिक मात्रा में सबसे ज़्यादा उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। और भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में भी आपको कुछ मात्रा में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन देखने को मिलेंगे, और साथ ही साथ अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भी उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन देखने को मिलते हैं। तो तीन जगह आपको याद रखनी है, एक तो पश्चिमी घाट और दूसरा उत्तर पूर्वी क्षेत्र और अंडमान निकोबार, जो कि उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन के लिए प्रसिद्ध है।
तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड में देखिए आप दिया गया है कि सुंदरी वृक्ष मुख्य रूप से निम्नलिखित में से किस राज्य में पाए जाते हैं। तो जो सुंदरी के वृक्ष हैं ये ऑप्शन नंबर ए पश्चिम बंगाल में पाए जाते हैं। यहाँ पे आप देखिए कि यह है पश्चिम बंगाल का मैप और पश्चिम बंगाल के सुंदरवन डेल्टा वाले एरिया में यहाँ पर सुंदरी के वृक्ष पाए जाते हैं। किसके? तो सुंदरी के वृक्ष इस वाले एरिया में पाए जाते हैं। इसी कारण से इस डेल्टा का नाम सुंदरवन डेल्टा पड़ गया। इन्हें मैग्रो वन किस नाम से? तो मैग्रो मैग्रो वन के नाम से भी जाना जाता है। तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए आप दिया गया है कि भारत में सर्वाधिक क्षेत्र को किस प्रकार के वन आवृत करते हैं। यहाँ पे आवृत नहीं होगा बल्कि आच्छादित, आच्छादित होगा। आपको बताना है कि भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में कौन से वन पाए जाते हैं। तो हमारे भारत देश में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। यहाँ पे आप एक बार इंडिया के मैप में देख सकते हैं कि ये पूरा जो ग्रीन कलर वाला एरिया है, इस पूरे एरिया में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन पाए जाते हैं। और इनकी क्या विशेषता होती है तो इनके बारे में हम थोड़ा अच्छे से समझ लेते हैं, क्योंकि ये पूरे भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर पाए जाते हैं, तो इनके बारे में जानना थोड़ा सा जरूरी हो जाता है। तो यहाँ पे आप देखिए कि उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन भारत के सर्वाधिक क्षेत्र को आच्छादित किए हुए हैं। इन्हें मानसूनी वन भी कहा जाता है। इन्हें किस नाम से जाना जाता है? इन्हें मानसूनी वन भी कहा जाता है। ये वन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां वार्षिक वर्षा का औसत सत्तर से दो सौ सेंटीमीटर तथा तापमान जो है वो चौबीस से सत्ताईस सेल्सियस होता है और हवाओं में आर्द्रता अस्सी प्रतिशत तक होती है। इस प्रकार के वनों में वृक्ष वाष्पोत्सर्जन से होने वाली हानि को रोकने के लिए गर्मी प्रारंभ होते ही ये अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। जो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन होते हैं ये गर्मी प्रारंभ होते ही अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं। यहाँ पे और देख लीजिए आपकी साल, सागौन, पीपल, नीम, शीशम, चंदन आदि वृक्ष इन वनों में पाए जाते हैं। ठीक, तो आशा करता हूँ आप अच्छे से समझ गए होंगे। और अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले अगर वीडियो का कंटेंट अच्छा लग रहा हो, वीडियो अच्छी लग रही हो तो क्लास को ज़रूर लाइक करें और अगर चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में देख लीजिए दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा वन उत्पाद नहीं है। आपको बताना है कि कौन सा इनमें से वन उत्पाद नहीं है। तो यहाँ पे आप देखिए जो मिट्टी का तेल है ये वन उत्पाद नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए दिया गया है कि किस राज्य में वनों का सर्वोच्च प्रतिशत है।
अभी हमने देखा कि सर्वाधिक जो वन है वो किस राज्य में है, तो सर्वाधिक जो वन थे वो मध्य प्रदेश में हमने देख लिया। अब यहाँ पे आपको बताना है कि वनों का सर्वोच्च प्रतिशत किस राज्य में है। तो परसेंटेज के हिसाब से अगर बात की जाए तो मिजोरम जो है वो पहले नंबर पे आ जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पे आप देखिए ये है भारत का मिजोरम स्टेट और मिजोरम राज्य में वनों का सर्वोच्च प्रतिशत देखने को मिलता है। परसेंटेज के हिसाब से बात करें तो जो मिजोरम राज्य है ये फर्स्ट नंबर पे आता है, पहले नंबर पे। और दूसरे नंबर पे कौन आता है? तो दूसरे नंबर पे आता है अरुणाचल प्रदेश। और तीसरे नंबर पे कौन है? तो वनों के प्रतिशतता के आधार पर अगर देखा जाए तो तीसरे नंबर पे आता है मेघालय। पहले नंबर पे मिजोरम, दूसरे नंबर पे अरुणाचल प्रदेश और तीसरे नंबर पे है मेघालय। ठीक, तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट में देखिए आप दिया गया है कि भारत के कौन से राज्य में सर्वाधिक संख्या में आर्किड होते हैं। तो आर्किड जो हैं सबसे ज़्यादा सिक्किम में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आप पूछेंगे कि सर ये आर्किड क्या होता है? तो आर्किड एक प्रकार के फूल होते हैं। यहाँ पे आप देखिए सबसे पहले कि ये है सिक्किम राज्य और सिक्किम राज्य में पाए जाते हैं आर्किड फ्लावर्स। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये फ्लावर पॉट में आर्किड फ्लावर्स रखे हुए हैं। तो ये आर्किड के फूल बहुत ही सुंदर होते हैं देखने के लिए। देखिए आप ये पर्पल कलर के कितने सुंदर दिख रहे हैं। तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन में देखिए दिया गया है कि भारत में वृक्षारोपण उत्सव, जिसे वन महोत्सव के नाम से जाना जाता है, के जन्मदाता कौन थे? आप लोग बताइए कि वन महोत्सव के जन्मदाता कौन थे? महात्मा गांधी, विनोबा भावे, के एम मुंशी या फिर जवाहरलाल नेहरू। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जो के एम मुंशी यानी कि कन्हैया लाल मणिकलाल मुंशी हैं, ये वन महोत्सव के जन्मदाता माने जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कन्हैया लाल मणिकलाल मुंशी को, जो कि वृक्षारोपण कर रहे हैं। ठीक, तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन में देखिए आप दिया गया है कि भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य कौन सा है? तो चंदन की लकड़ी के लिए जो प्रसिद्ध राज्य है वो है कर्नाटक। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आप देखिए एक बार इंडिया के मैप में ये है कर्नाटक राज्य और ये जो कर्नाटक राज्य है चंदन के वृक्षों के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर इलेवन में देखिए आप दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य शहतूत रेशम, किसके लिए शहतूत रेशम उत्पादित करता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कर्नाटक राज्य शहतूत रेशम में पहले नंबर पे है। ठीक, तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में देखिए आप दिया गया है कि साइलेंट वैली के चर्चित होने का क्या कारण है? तो साइलेंट वैली ये तो केरल राज्य में स्थित है। कहाँ पर?
केरल राज्य में ये स्थित है और इसका चर्चित होने का जो कारण है वो है जैव विविधता एवं सदाबहार का संरक्षण। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि केरल राज्य पूरी तरह से पश्चिमी घाट से ढका हुआ है। और मैंने आपको अपने फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में ही बता दिया था कि पश्चिमी जो घाट है वो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों के लिए जाना जाता है। तो इसी कारण से जो केरल राज्य है ये भी जैव विविधता एवं सदाबहार का संरक्षण के कारण जाना जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में देख लीजिए दिया गया है कि फूलों की घाटी स्थित है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है कि फूलों की घाटी कहाँ स्थित है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उत्तराखंड राज्य में स्थित है फूलों की घाटी। यहाँ पे आप देखिए एक बार इंडिया के मैप में जो आप येलो कलर में देख रहे हैं ये है उत्तराखंड राज्य और यहीं पर है फूलों की घाटी। तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में देख लीजिए दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य तेंदू पत्ते का मुख्य उत्पादक है। तो आपको बताना है कि तेंदू के पत्ते का मुख्य उत्पादक राज्य कौन सा है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मध्य प्रदेश राज्य तेंदू के पत्ते का उत्पादक है। यहाँ पे आप देखिए कि इंडिया के मैप में ये जो आप पहाड़ियाँ देख रहे हैं ये है विंध्याचल पहाड़ियाँ और इन्हीं विंध्याचल पहाड़ियों पर तेंदू के वृक्ष पाए जाते हैं और इन्हीं तेंदू के पत्तों से बीड़ी का निर्माण होता है। इन पत्तों को मार्च से लेकर के मई के महीने के बीच में तोड़ लिया जाता है और फिर इन्हें सुखा करके कुछ इस प्रकार से रोल बना करके बीड़ी बनाई जाती है। ठीक, तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में देखिए आप दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन उष्णकटिबंधीय पतझड़ी पौधा है जो दक्कन के पठार की विशेषता है। तो दक्कन के पठार में पाया जाता है और वो उष्णकटिबंधीय पतझड़ी पौधा भी है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, चंदन जो है वो उष्णकटिबंधीय पतझड़ी पौधा है। ठीक, तो दोस्तों ये थे भारत के वनों से रिलेटेड टॉप फिफ्टीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको क्लास कैसी लगी और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।